हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Subodh Digital YouTube चैनल में। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे प्रधानमंत्री शौचालय योजना के लिए कैसे ऑनलाइन आवेदन करना है। इस वीडियो में आपको बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, शौचालय के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के बाद आपका जो है एप्लीकेशन अप्रूवल मिलेगा, उसके बाद आपको बारह हज़ार रुपये का राशि मिलेगा बैंक अकाउंट में। तो कैसे आपको फॉर्म भरना है, कौन सा वेबसाइट है, कैसे बैंक अकाउंट जो है यहाँ पे पासबुक अपलोड करना है, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको अभी तक शौचालय योजना का बारह हज़ार रुपये नहीं मिला है तो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगर आपको मिल चुका है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल में गूगल ब्राउज़र ओपन कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च करना होता है एस बी एम, उसके बाद लिखना है रजिस्ट्रेशन, ठीक है। एस बी एम रजिस्ट्रेशन आपको लिखना है और सर्च कर देना है गूगल ब्राउज़र में। आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं स्वच्छ भारत मिशन का वेबसाइट आएगा, इस पर क्लिक कर देना है। इसी वेबसाइट के द्वारा आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है, इस तरीके से ऑप्शन आता है। तो करना क्या होता है कि यहाँ पे जो है मोबाइल नंबर, उसके बाद नाम, जेंडर, उसके बाद एड्रेस, स्टेट, उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे कैप्चा कोड और यहाँ पे सबमिट करके आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना होता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे जो है सिंपली तरीके से अपना मोबाइल नंबर टाइप कीजिए। यहाँ पे मैं बता देता हूँ, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, अपना नाम, जेंडर सेलेक्ट करना है। याद रखिएगा, जब भी शौचालय योजना के लिए आवेदन कीजिए तो किसी महिला के नाम से आवेदन कीजिए, ठीक है। उसके बाद आधार कार्ड में क्या एड्रेस है यहाँ पे टाइप कर दीजिएगा। स्टेट कौन सा है तो यहाँ पे सारे स्टेट आपको मिल जाएंगे। जो भी स्टेट है चयन करना है। उसके बाद ये वाली कोड को यहाँ पे एंटर करना है और सबमिट कीजिएगा तो ये रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। अब यहाँ पे इस काम करने के बाद क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन है लॉगिन करने का, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो जिस नंबर से आपने रजिस्टर किया था उसी नंबर को यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद ये वाली कैप्चा कोड को यहाँ पे एंटर करना है। यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे साइन इन करना है। देखिए यहाँ पे मेरा नंबर जिससे हमने रजिस्टर किया उसका हमने नंबर टाइप कर दिया। उसके बाद गेट ओ टी पी पे क्लिक करते हैं। गेट ओ टी पी पे क्लिक करेंगे, जस्ट हमारे मोबाइल नंबर पे वन टाइम ओ टी पी आएगा। ओ टी पी आ चुका है। ओ टी पी को कॉपी कीजिएगा, उसके बाद ओ टी पी को यहाँ पे एंटर कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड है, आ, देख सकते हैं नाइन सिक्स सिक्स एट। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन है साइन इन करने का, यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो हमारे सामने जो है एक इस तरीके का ऑप्शन आएगा। अगर आपने पहले से कभी आवेदन वगैरह किया है तो डिटेल आ जाएगा, अगर नहीं किया है तो कोई बात नहीं। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ऊपर साइड में थ्री लाइन है, यहाँ पे देख सकते हैं। इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा वी एप्लीकेशन, यानी पहले से आप, आपने आवेदन किया है तो स्टेटस जान सकते हैं ये नीचे वाले ऑप्शन से। और पहली बार आप आवेदन कर रहे हैं तो ऊपर वाला जो एक नंबर पे ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है, ठीक है। एक नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे करना क्या होता है, फिर से अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है, ओटीपी वेरीफाई करके फिर से आपको साइन इन करना है दोबारा आपको, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम दोबारा साइन इन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है फिर से लॉगिन कीजिएगा तो एप्लीकेशन फॉर्म खुलेगा। यहाँ पे आपको अपना स्टेट का नाम और डिस्ट्रिक्ट का नाम, ब्लॉक का नाम, उसके बाद पंचायत का नाम, विलेज का नाम, उसके बाद यहाँ पे हैबिटेशन आता है तो इसमें जो है आपका आ जाएगा ऑप्शन ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों नीचे आइएगा तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन नेम the applicant पर आधार। यहाँ पे आधार कार्ड में जो भी नाम है वही नाम को टाइप करना है। आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे लिख दीजिएगा और ये टर्म कंडीशन पे टिक कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे की तरफ आना है, वेरीफाई आधार कर लेना है, ठीक है। वेरीफाई आधार करना भूलिएगा नहीं। उसके बाद जो व्यक्ति के नाम से आप आवेदन कर रहे हैं उसका यहाँ पे हस्बैंड का नाम, जेंडर सेलेक्ट करना है, कैटेगरी यहाँ पे कौन सा जाति है, यहाँ पे मतलब कैटेगरी होता है A P L B P L, तो ये आपको सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो ये आपको कर लेना है, A P L B P L को चयन करना है। उसके बाद सब कैटेगरी जो आता है S T O B C जो भी आता है यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल मैं आपको डेमो के लिए दिखा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद नीचे आइएगा तो यहाँ पे कार्ड का नंबर यानी कि आधार कार्ड का नंबर आ जाएगा। उसके बाद और नीचे आएगा तो यहाँ पे ईमेल आईडी, एड्रेस फिर से आपको टाइप कर देना है। और यहाँ पे सबसे ज़रूरी दस्तावेज आता है कि बैंक अकाउंट होता है, बैंक अकाउंट के ही माध्यम से पैसा दिया जाता है। तो बैंक अकाउंट का सबसे पहले आईएफएससी कोड यहाँ पे टाइप कीजिएगा, उसके बाद वेरीफाई कीजिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे एक आईएफएससी कोड टाइप करता हूँ, उसके बाद वेरीफाई किया तो हमारा सारा डिटेल यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो है इसको आईएफएससी कोड को वेरीफाई कर लीजिए, बैंक का नाम लिखना है सिंपली यहाँ पे State Bank of India India लिखना है। उसके बाद यहाँ पे ब्रांच लिखना है, जो भी आपका ब्रांच है यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। तो इस तरीके से इसको वेरीफाई कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे बैंक आ जाएगा, आपका नाम और ब्रांच कहाँ पे वो आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा और यहाँ पे स्टेट आपको चयन करना होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा ऑटोमेटिक, अकाउंट नंबर फिर से टाइप करना है, फिर से अकाउंट नंबर वेरीफाई करना है। और बैंक का जो पासबुक अपलोड कीजिएगा वो 200 के बी का ही होना चाहिए। अगर आपने फ़ोटो को स्कैन किया है या फिर आपके फ़ोन में पहले से फ़ोटो है तो उसको साइज को कम कर लीजिएगा, साइज को 200 के बी कर लीजिएगा। उसके बाद अप्लाई कर देना है, ठीक है। अप्लाई करने के बाद जो है यहाँ पे आपका आवेदन हो जाएगा। आवेदन हो जाएगा उसके बाद आपको जो अप्रूवल मिलने के बाद आपको क्या करना है, अप्रूवल मिल जाएगा तो ये जो है अप्रूवल मिलने के बाद जो पैसे होता है शौचालय बनाने के लिए वो पैसे आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब स्टेटस देखने के लिए यहाँ पे फिर से थ्री लाइन जो दिख रहा है इसी पे क्लिक करना है, थ्री लाइन का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा है वी एप्लीकेशन, इस पर क्लिक कीजिएगा। तो मैंने एक बार अप्लाई किया था किसी व्यक्ति के नाम से, ठीक है। यहाँ पे देखिए स्टेटस है, इस पर क्लिक कीजिएगा। तो इनका जो है रिजेक्ट हो गया है। आप <coughs> आप देख सकते हैं एप्लीकेशन रिसीव मतलब यहाँ से रिजेक्ट कर दिया गया है, क्योंकि इसमें जो है इस व्यक्ति के नाम से पहले ही आवेदन किया गया था, ठीक है, तो इसलिए रिजेक्ट हो गया था। हमने यहाँ पे सारा चीज़ दिया था, देख सकते हैं, बैंक अकाउंट, आईएफएससी कोड, यहाँ पे कैटेगरी, सारी चीज़ें हमने फिलअप किया था, लेकिन रिजेक्ट हुआ है क्योंकि ये जो है ऑलरेडी इसका लाभ ले चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप आवेदन करके स्टेटस भी देख सकते हैं, अप्लाई भी कर सकते हैं।